Hi guys, welcome to Z S F TECHOOK channel. आज के इस वीडियो में मैं बताने जा रही हूँ कि कैसे आप ppt को एम पी फोर वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं। ppt को वीडियो में कन्वर्ट करने के लिए आपके पास M S office दो हज़ार दस या उसके बाद का लेटेस्ट वर्जन होना चाहिए। अब आप देख सकते हैं कि मेरे पास पहले से ही ppt बनी है एंड इसमें ट्रांजिशंस एंड एनिमेशंस लगे हुए हैं। अगर आप स्लाइड्स में ट्रांजिशंस ऐड करना है तो आपको ट्रांजिशंस में जाना है एंड अगर आपको किसी भी इमेज या टेक्स्ट को एनिमेशंस ऐड करना है तो आपको एनिमेशंस में जाके ऐड कर सकते हैं। अगर आप किसी भी ppt में ट्रांजिशंस ऐड कर रहे हैं एंड ppt से वीडियो को का एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको माउस क्लिक को अनचेक करना है। एंड आप देख सकते हैं कि मैंने माउस क्लिक को अनचेक किया है क्योंकि जब तक आप माउस क्लिक नहीं करोगे जब तक नेक्स्ट स्लाइड शो नहीं करेगा। एंड ऑन माउस क्लिक के नीचे ही आपको दिखेगा टाइमिंग्स। अगर आप एक स्लाइड पर पांच सेकेंड या एक मिनट बोलना चाहते हैं या शो करना चाहते हो तो आपको इधर उतने सेकेंड्स या मिनट्स आपको कर देने हैं और मैं यहाँ पे पांच सेकेंड्स दे रही हूँ। एंड अब मैं अप्लाई टू ऑल पे क्लिक कर दूंगी एंड ये सारे स्लाइड्स पे पांच सेकेंड्स अप्लाई हो जाएंगे, यानी एक स्लाइड पांच सेकेंड के बाद शो हो जाएगा। गाइस, अगर आपको किसी भी स्लाइड में वॉइस रिकॉर्ड करना है तो आपको जाना है स्लाइड शो में एंड इसमें आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे रिकॉर्ड स्लाइड शो एंड इस पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं दो ऑप्शंस एंड सबसे पहला ऑप्शन है start recording from beginning and दूसरा ऑप्शन है start recording from current slide. अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप कोई सा भी एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए एंड मैं इधर सेलेक्ट कर रही हूँ स्टार्ट रिकॉर्डिंग फ्रॉम बिगनिंग क्योंकि मुझे स्टार्टिंग के स्लाइड से रिकॉर्ड करना है। अब आपको क्लिक करना है स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे एंड आप जो भी इधर बोलेंगे वो रिकॉर्ड हो जाएगा एंड टाइमिंग्स के साथ रिकॉर्ड होगा। एंड आप देख सकते हैं टाइमिंग्स, आप देख सकते हैं कि मैं हर एक स्लाइड में रिकॉर्ड कर रही हूँ नेक्स्ट करके एंड इधर मैं सेकेंड स्लाइड में भी रिकॉर्ड कर रही हूँ एंड नेक्स्ट थर्ड स्लाइड पे भी मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ। रिकॉर्डिंग कंप्लीट होने के बाद आपको प्रेस करना है एस्केप बटन। अगर आप देखना चाहते हैं हर एक स्लाइड का रिकॉर्ड टाइम तो आपको क्लिक करना है स्लाइड सॉर्टर पे एंड इधर आपको समरी मिल जाएगी। एंड आप देख सकते हैं फर्स्ट स्लाइड पे मैंने थर्टीन सेकेंड का रिकॉर्ड किया है, सेकेंड स्लाइड पे थर्टीन सेकेंड, थर्ड स्लाइड पे आठ सेकेंड का, फोर्थ स्लाइड पे पांच सेकेंड का एंड लास्ट स्लाइड पे आठ सेकेंड का किया है। तो मैं वापस से स्लाइड सॉर्टर पे ही क्लिक कर दूंगी। एंड अगर आप दोबारा से चेक करना चाहते हैं हर एक स्लाइड को तो आपको क्लिक करना है स्टार्ट फ्रॉम बिगनिंग पे या आप कीबोर्ड में प्रेस कर सकते हैं एफ फाइव बटन को एंड आप हर एक स्लाइड पूरी तरह से डबल चेक कर लीजिए।
एंड आप देख सकते हैं कि मैं हर एक स्लाइड डबल चेक कर रही हूँ। डबल चेक होने के बाद आप एस्केप बटन दबा दीजिए। अगर आपको कुछ भी कमी लग रही है किसी भी स्लाइड में तो आप उस स्लाइड में जाके करेक्शन कर सकते हैं। इस ppt को आप वीडियो में कन्वर्ट करने के लिए आपको सबसे पहले फाइल्स पे क्लिक करना है, उसके बाद आपको क्लिक करना है एक्सपोर्ट पे एंड उसके बाद आपको क्लिक करना है क्रिएट अ वीडियो पे। इधर आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे एंड आप देख सकते हैं क्वालिटी का ऑप्शन। इधर से आप वीडियो की क्वालिटी चूज कर सकते हैं एंड मैं सेलेक्ट कर रही हूँ फुल एच डी क्वालिटी यानी प्रेजेंटेशन क्वालिटी। उसके बाद आप देख सकते हैं use recorded timings and narration and इधर स्लाइड्स के टाइमिंग्स। उसके बाद आपको क्लिक करना है क्रिएट अ वीडियो पे एंड आप देख सकते हैं कि मैं इस फाइल को सेव कर रही हूँ डेस्कटॉप पे एंड मैंने फाइल नेम दिया हुआ है टूरिज्म फैसेट डिजाइन्स एंड इसका फाइल टाइप है M P four and save पे क्लिक कर दीजिए। एंड आप नीचे एक मैसेज देख सकते हैं creating video tourism facet design and ये ppt वीडियो में कन्वर्ट हो रहा है। कन्वर्ट होने के लिए कुछ टाइम लगता है एंड आपको वेट करना पड़ेगा। एंड ppt वीडियो में कन्वर्ट हो गया है एंड ये डेस्कटॉप पे सेव है, इस पे आप डबल क्लिक कर लीजिए एंड ये रहा आपका वीडियो। गाइज आपको बहुत सारे ऑनलाइन टूल्स भी मिल जाएंगे ppt से वीडियो में कन्वर्ट करने के लिए। ये बहुत ही आसान तरीका है। अगर आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे वीडियो अपलोड करना चाहते हैं या यूट्यूब पे ही अगर आप वीडियो अपलोड करना चाहते हैं तो इसी तरह से आप कन्वर्ट करके अपलोड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो please like, share, comment and subscribe कर दीजिए।